Find the ratio in which point P 4, M divides the line segment joining point A 2, 3 and 6, minus 3 hence find M तो यहाँ पर situation यह है कि आपको एक line दी गई है और वो line के दो joining point जो है एक का नाम है A coordinates है 2, 3 और एक का नाम है B coordinate 6, minus 3 उसको एक point है P जिसके coordinate 4, M break कर रहा है कि बता किस ratio में break कर रहा है आपको पता नहीं है किस ratio में break कर रहा है आप मानलो M1 ratio M2 में break कर रहा है समझ में आया है तो चलो भई यह formula क्या होता है breaking point का formula होता है x coordinate equal to x coordinate equal to m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 पता है यह आपको नहीं पता m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 यह x1 x1 x2 क्या होते हैं यह जो coordinate है इसको बोलोगे x1 comma y1 पहला वाला और यह जो coordinate है second वाला इसको बोलोगे x2 comma y2 तो यह होता है x coordinate और जो y coordinate निकलता है वो होता है m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2 यह होता y coordinate समझ में आ रहा है बात? नहीं आया सिंपल है ना भई आपको जब यह समझ में आगे तो यह तो समझ में आने चाहिए यह भी नहीं आया यह भी नहीं आया अच्छा तो पहले आपको फॉर्मूला बनाके दिखाते हैं ना यह दिखिए यह मान लिज़े आपके पास यह पहला coordinate है x1 y1 दूसरा coordinate है इसका नाम a ले लो इसका नाम b ले लो यह ले लो x2 और y2 अब यह कोई breaking point है breaking point का नाम ले लो पी क्या ले लिया coordinate low x,y किस ratio में break कर रहा है इसको m1 ratio m2 में ठीक ना तो breaking point क्या होगा यह को पहला x simple है m1 को इसके साथ पसाओ x2 के साथ और इधर वाले को इसके साथ तो m1 x2 plus m2 x1 अब यहां अपॉन एम वन प्लस हैं इसको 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 सेक्शन फॉर्मूला है ना दूसरा ऐसे ही y coordinate निकलेगा आपका क्या निकलेगा y coordinate आपका m1 y2 m1 किसके साथ बिढ़ेगा वाइटू के साथ इधर वाला ratio m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus समझ में आ रहा है clear हुआ कि नहीं हुआ अब इस question में आपको x की value दे रखी गई है किट्टी दे रखी गई x की value देखो आप 4 दे रखी गई ना बोलो हाया ना तो x की value आपको 4 दे रखी गई है और बदले में आपसे m1 और m2 पूछा गया है चलो भाई तो लगाते हैं आपन solve करते हैं यही solve कर देता हूँ मैं तो x की जगए 4 है तो 4 equal to 4 equal to देखना भाई यहां क्या ratio है m1 यहां क्या है m2 m1 x2 यानि 6 के साथ बिढ़ेगा m1 तो m1 x2 कितना हो जाएगा 6 क्या हो गया 6 m1 plus m2 किस के साथ बिढ़ेगा 2 के साथ plus 2 m2 upon m1 plus m2 clear हुआ की नहीं हुआ 4 का multiply कर दो 4 का multiply कर दोगे तो यह आ जाएगा 4 m1 plus 4 m2 equal to 6 m1 plus 2 m2 clear है 4 m1 plus 4 m2 equal to 6 m1 plus 2 m2 अब देखो दोड़ा जुगार से लगतूं को लगाना है 4 m1 यहां है 6 m1 को यहां लेकर हो माइनस करोगे 4 m1 minus 6 m1 कितना हो जाएगा minus 2 m1 हो जाएगा की नहीं हो जाएगा 4 में से 6 जाएगे minus 2 यह 2 m2 है 2 m2 है 4 m2 उधर जाएगा 2 में से 4 2 m2 minus 4 m2 कितना हो जाएगा भाई जो जाएगा minus 2 m2 clear है की नहीं है minus से minus क्या हो गए cancel देखो यह m1 है upon में लियाओ m2 को m1 के upon में m2 को लियाओ गए तो इधर कितना बचेगा 2 यह 2 नीचे चला जाएगा यह भी 2 2 से 2 cancel answer m1 upon m2 equal to कितना है 1 ratio 1 मतलब 1 ratio 1 समझ मैं है मतलब यह midpoint होगा बराबर ratio में क्या तूटते है midpoint तो अपने को m की value निकाल नहीं है m कौन सा coordinate है y coordinate है m कौन सा coordinate है तो midpoint के लिए क्या होता है 3 यह बैठा हुआ है minus 3 यह बैठा हुआ है तो midpoint का formula क्या होता है midpoint का formula होता है दोनों coordinate का sum divided by 2 तो 3 plus minus 3 divided by 2 तो 3 और minus 3 कितना हो गया 0 0 by 2 answer कितना हो गया 0 तो मतलब m की value कितनी होगी 0 clear हुआ कि नहीं हुआ इसको 4-5 बर करिए तो आपको थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा clear है